नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे चैनल पे एक बार फिर से। आपको बहुत दिनों के बाद वीडियो देखने को मिल रही होंगी क्योंकि अभी मैं कुछ टाइम के लिए बिज़ी हो गया था, तो अब आपको हमारी जो वीडियो है दोबारा से ऐसे ही आते रहेंगी। ये हमारा खूबसूरत पौधा आप देख पा रहे हैं, ये गुलदाउदी का पौधा है। इसके बारे में मैंने आपको पहले भी जानकारी दी हुई है। ये हमारे पौधे ने पहले भी बहुत अच्छे फ्लावरिंग करी हुई थी। उसके बाद आपको प्रोसीजर जो करना होता है कि अच्छी फ्लावरिंग लेने के बाद उसके टाइम पे कटाई छटाई ज़रूरी करनी पड़ती है। जो पौधे मैच्योर हो चुके थे, उसे जो फ्लावर मैच्योर हो चुके थे उसको हमने कट के अलग कर दिया था और ऊपर से अपने जो इसको ब्रांचेस को कट करके थोड़े से छटाई कर ली थी। अब क्या था कि इसमें देखिए न्यू न्यू शूट्स बनने स्टार्ट हो गई, जड़ तक में देखिए न्यू शूट्स बन रही हैं, नई कलियां आ रही हैं, कितनी ढेर सारी कलियां आ रही हैं। और आप फूल भी देख रहे हो, बिल्कुल फ्रेश फूल हैं और काफ़ी बंच में फूल आए हुए हैं। तो इसमें अब मैंने करा क्या उसके बारे में आपको ज़रूर जानना है। आपने नोट करा होगा कि आज जो तारीख जो है 27 जनवरी 2023, इसमें जो विंटर है अपने पीक पे है। तो रात में इसमें पाला पड़ता है, तो पाले की वजह से, ठंड की वजह से हमारे जो बहुत से पौधे हैं अगर उनमें धूप कम मिल पा रही है तो वो डोरमेंसी में चले जाते हैं। उनमें ज़्यादा आप देखोगे कि नए शूट्स वगैरह नहीं आ रहे, नई कलियाँ नहीं आ रही हैं। तो ये आपके पौधे की प्रॉब्लम नहीं है, हर पौधे में प्रॉब्लम हो जाती है अगर उसे धूप टाइम पे नहीं मिलती है तो। और जैसे ही धूप आप देख रहे होंगे कि आज से थोड़ी बहुत धूप स्टार्ट होने लगी है, अच्छी धूप मिल रही है, तो अच्छी धूप मिलने से अब क्या होता है कि ये जो पौधे हैं वो बिल्कुल अच्छे से चमक जाते हैं और अच्छे से अपने जो प्रोडक्शन है, अपना जो नए नए शूट्स हैं, कलियाँ हैं, वो बनाने लगते हैं। ये सभी प्लांट में होता है। तो इस प्लांट में हमने क्या करा कि इसमें जो हमने जब कटाई करी थी तो कटाई के बाद हमने इसमें लिक्विड fertilizer ऐड किया था। लिक्विड fertilizer में हमने जो मस्टर्ड केक होता है, मस्टर्ड केक को हमने पाउडर फॉर्म में लिया था। आपके पास केक फॉर्म है तो उसे ग्राइंडर की मदद से पाउडर फॉर्म में बना लें और ये अमेज़ोन पर ईजिली अवेलेबल हो जाता है, वहाँ से बाय कर सकते हैं। उसके बाद क्या करना है आपको, एक लीटर पानी में 100 से 150 ग्राम मस्टर्ड पाउडर भिगो के रख लेंगे, उसमें पानी मिला के, और थोड़ा सा डीएपी अगर अवेलेबल हो आपके पास तो वो भी ऐड कर सकते हैं। अब क्या करा हमने, दो दिन के लिए उस बॉटल को पानी भर के रख लिया और दो दिन के बाद हमने उसमें 10 लीटर पानी, नॉर्मल पानी मिलाया। नॉर्मल पानी मिलाने के बाद उसका जो थोड़ा बेस है वो थोड़ा सही हो जाता है, स्मूथ हो जाता है, ताकि किसी पौधे को हार्म ना हो, स्मूथ हो जाता है। उसके बाद आप जो जिस जिस साइज़ के आपके पौधे हैं उसके हिसाब से गमले हैं उसके हिसाब से उसमें पानी ऐड करें। देखो विंटर में हमने कभी भी पानी हो, होता है कि हम पानी थोड़ा कंट्रोल कर लेते हैं अकॉर्डिंग टू जो समर के हिसाब से, पर ऐसा भी नहीं है कि आप बिल्कुल पानी देना बंद कर दें। हर दो दो तीन तीन दिन में पानी देना चाहिए और आपको अगर ज़्यादा दिन हो जाता है तो पूरा भरपूर करके पानी आप गमले में ऐड करें ताकि उसकी जो मिट्टी है उसमें मॉइस्चर बना रहे। ऐसा ना हो कि आपकी मिट्टी ज़्यादा ड्राई रहती है, अगर ड्राई रखोगे तो वो भी जो हमारा जो पौधा है वो शॉक में जा सकता है और उसके बाद आपका जो फ्लावर वगैरह या नई प्रोडक्शन है, नई शूट्स हैं, वो बंद देना बंद कर देता है।
दूसरा, आपको खाद अगर आपको जो ऐड करनी है वो वर्मी कंपोस्ट खाद ऐड करेंगे कि कभी भी गमले में आपने, मैंने आपको ऑलरेडी वीडियो में बताया हुआ है, गमले में कभी भी आप जो खाद ऐड करेंगे वर्मी कंपोस्ट ही खाद ऐड करेंगे, क्योंकि जो काव डंक है वो ईजिली हमें नहीं मिल पाता है, सड़ी हुई काव डंक। तो आप वर्मी कंपोस्ट का ही इस्तेमाल करेंगे गमले के लिए और उसमें ऐड करते हैं तो आपका जो पौधा है देखेंगे बहुत फ्रेश सा दिखेगा और नई नई शूट्स बनाएगा और बहुत सही चलता है अपना पौधा। देखिए इसमें कितने हमने कलियाँ और कितने फूल लिए हुए हैं, आपको खुद ही समझ में आ रहा होगा। तो आप जो हमने आपको बताया, अगर आप ऐसे करते हैं अपने गुलदाउदी के पौधे के लिए तो आपको भी ऐसे फ्लावर्स लेने का मौका मिलेगा और आपका जो पौधा है वो ठीक ठाक आपका चलता है। इस पौधे से रिलेटेड अगर आपके कोई भी क्वेश्चन अगर रह जाते हैं तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। आपको ज़रूर सारी बातों को मैं कोशिश करूँगा सारे आपको प्रॉब्लम्स का आंसर दूँ, जितने भी क्वेश्चन होते हैं। और यही केयर आप अपना के इस पौधे को अच्छे से चला सकते हैं। और आप ध्यान रहे कि फेब के बाद इसमें सीड्स भी बनते हैं, तो सीड्स भी आप, आप जमा कर सकते हैं नेक्स्ट सीज़न के लिए, सीड से भी उगा सकते हैं इस पौधे को। तो अपना ख्याल रखें, तब तक के लिए हैप्पी गार्डनिंग, धन्यवाद।